RD SHARMA solution class 12 है ये, Chapter 9 Continuity, एक्सरसाइज है 9.1। Discuss the continuity of the following functions at the indicated points. किस पॉइंट पे है जी? एक्स बराबर जीरो। अब आपके मन में एक सवाल जरूर उठेगा कि किस समय हमें लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट निकालनी है, इन दोनों को देखना है बराबर है कि नहीं, और इसको फिर चेक करेंगे इस वैल्यू पे x इक्वल जीरो पे इस फंक्शन की वैल्यू। ये कब करना है? सीधा हम लिमिट नहीं निकाल सकते, सीधा लिमिट निकालिए और उसके बाद इसके साथ चेक कर लीजिए। तो ये साहब आता है प्रैक्टिस से। आप कई ऐसे क्वेश्चन देखेंगे जिसमें आपको ये निकालने की आवश्यकता नहीं है, सीधा लिमिट निकाल लीजिए और इसको देखिए ये इक्वल है या नॉट इक्वल है किससे, इस वैल्यू पे, जिस पॉइंट पे इस फंक्शन की वैल्यू जो आनी है। तो ये फंक्शन कुछ इसी तरीके का है, इस ये सॉल्यूशन भी कुछ इस तरीके का है। अब आप देखिए, अगर मैं पहला स्टेप लूं कि इस f x x equal zero पे चेक करना है, तो एक्स की जीरो वैल्यू रख दीजिए, एफ जीरो क्या आ रही है, क्वेश्चन में दिया हुआ है कि एक्स जीरो पर ये जीरो है, तो ये जीरो हो गया। अब हम इसकी लिमिट निकालेंगे। अगर लिमिट, लिमिट हम L H L R H L नहीं करेंगे, इसमें लिमिट निकालेंगे, और हम क्योंकि मुझे आइडिया है इसका और मैं बता सकता हूं कि लिमिट ही इसके बराबर आएगी या नहीं आएगी, है ना। लिमिट अगर आ जाती है तो आपको L H L R H L निकालने की जरूरत नहीं। तो आप देखिए कैसे इसको करेंगे। यहां पर आपको लिमिट, क्योंकि इसकी जब आपको प्रॉपर एग्जामिनेशन में करना है तो तरीका यही है, आर एच एल और एल एच एल निकालना ही निकालना है, ध्यान रखिएगा, क्योंकि हो सकता है यही दोनों मैच ना करें। लेकिन फिलहाल थोड़ा सा चीज़ों को शॉर्ट रखने के लिए मैं यहाँ पर क्या करूँगा, केवल लिमिट निकाल के दिखा देता हूँ आपको। तो लिमिट में क्या होगा देखिए, क्योंकि इसमें ऐसा कॉन्सेप्ट है इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में कि जब हम limit x tends to zero ये लगाएंगे, क्योंकि ये एक्स जीरो पे ही है ना, और हमारे पास फंक्शन है मॉड एक्स और कॉस वन बाय एक्स। अब ये लिमिट कब लगती है, जब एक्स जीरो के बराबर ना हो। तो जब दो फंक्शन होते हैं तो अलग अलग कर सकते हैं हम इसको। Limit x tends to zero लगा देते हैं मॉड एक्स के लिए, और limit x tends to zero लगा देते हैं वन बाय एक्स के लिए, कॉस वन बाय एक्स के लिए। अब आप देखिए, इसको तो छोड़ दीजिए आप, इसको बाद में बात करेंगे। यहां पर क्या आया है, ये मॉड एक्स अगर लिमिट इसमें लगाएं तो मॉड जीरो, ये तो हमेशा जीरो ही आता है। तो आप यहां कुछ भी लाते रहे या L H L R H L कुछ भी निकालते रहे आप, ये limit x tends to zero जैसी आप करेंगे, ये वाला पोर्शन तो जीरो हो गया। जब ये वाला पोर्शन जीरो हो गया तो ये पूरा का पूरा जीरो ही आएगा आपका। तो इससे ये बात समझ में आती है कि इसका मैं आर एच एल निकालता, एल एच एल निकालता, तो भी जीरो ही आना था क्योंकि इसके फ्रंट में ये है और ये पूछा गया है x बराबर थ्री पे। हाँ, अगर ये x बराबर थ्री पे ना होके, x बराबर जीरो पे ना होके कुछ और वैल्यू होती है, x बराबर थ्री पे होता, कुछ और वैल्यू होता, तो R H L L H L हम करते, लेकिन फिलहाल जीरो पे है, हमें पता है जीरो आएगा तो हर चीज़ जो मल्टीप्लिकेशन होगी वो जीरो से मल्टीप्लाई होके वो चीज़ दोबारा कुछ बनती नहीं हो तो जीरो ही बनती है। तो इसीलिए क्योंकि ये जीरो आ गया आपका और इसकी वैल्यू भी यहाँ पर हमने जीरो ले ली, तो ये दोनों मैच कर रही हैं, तो आप कह सकते हो कि हाँ ये फंक्शन कॉन्टिन्यूस है। ये वाला क्वेश्चन है, इसमें भी इसी तरीके से करेंगे और इसमें कुछ नहीं आपको समझना है, बस देख लीजिए एक्स स्क्वायर सामने है, अब x इक्वल जीरो पे है, तो अगर मैं पहले इसका फंक्शन का वैल्यू निकालूं एफ जीरो पे, क्योंकि जीरो पे चेक करना है, तो क्वेश्चन में दिया हुआ है एक्स जीरो पे जीरो है, और अगर इसकी लिमिट निकाली जाए, limit x square x tends to zero x square sine one by x, तो उसको अलग अलग कर लीजिए, limit x tends to zero x square हो गया और limit x tends to zero sine one by x हो गया। तो इसको तो छोड़ ही दीजिए आप, बाद में बात करेंगे इसकी। यहाँ पर limit x tends to zero करेंगे तो ये एक्स, ये जीरो स्क्वायर तो जीरो ही रहेगा, तो कुछ भी आए एल एच एल निकालो आप, आर एच एल निकालो, ये हमेशा जीरो ही रहेगा। तो ये जीरो जीरो मैच कर रहे हैं, तो आप कह सकते हैं कि ये लिमिट एग्जिस्ट करती है और उसका, उसकी वैल्यू वही वैल्यू है जो इस पर्टिकुलर पॉइंट में जिस पे चेक करना है उस पर फंक्शन की वैल्यू है, इसीलिए ये फंक्शन कॉन्टिन्यूस है आपका। यहां पर आ जाइए, इसमें आप देखिएगा कि हम जब x माइनस ए हमको मिल रहा है और ये भी इसमें है कि x बराबर a है, तो क्लियर समझ में आ रहा है कि ये x माइनस ए में जैसे ही मैं x बराबर a रखता हूं, x माइनस ए में x बराबर a रख दीजिए तो जीरो आ जाएगा। तो आपको L H L R H L तक जाने की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि यहाँ क्लियर पता चल रहा है कि जीरो आएगा ये। अब मैं करके दिखाता हूं आपको। पहले तो इस फंक्शन की x बराबर a पे वैल्यू देख लेते हैं, क्या है जी एफ ए, जीरो है तो इसको जीरो कर दीजिए। अब इसकी लिमिट देखिए, लिमिट क्यों करना है x बराबर, बराबर a पे, x बराबर a पे क्यों, क्योंकि x इक्वल्स ए पे ही चेक करना है। तो लिमिट x बराबर a पे क्या होगी, देखिए ये आपका है x minus a sine one by x minus a, limit x tends to a, इसको अलग कर लेते हैं, limit x tends to a x minus a, limit x tends to a sine one by x minus a. तो इसको तो अभी भूल जाइए आप। यहीं पे देखिए x की जगह आप a रखते हैं तो a माइनस ए तो जीरो ही आएगा। जब ये जीरो आ गया तो पूरा ही टर्म जीरो हो गया, तो लिमिट इसकी जीरो आ रही है, फंक्शन की वैल्यू जीरो आ रही है, तो इसका मतलब ये कॉन्टिन्यूस है।
यहां पर आ जाइए, इसमें क्या करेंगे, discuss the continuity of the following function at the indicated points. तो पहले तो मैं जीरो पे देख लेता हूं, एफ एक्स जीरो पे क्या होगा जी, आ जाइए यहाँ पे, इस पे सेवन दिया हुआ है तो सेवन हो गया। अब हम इसमें लिमिट लगाएंगे क्योंकि x बराबर जीरो पे चेक करना है आपको। तो limit x tends to zero, इस पे आ जाइए, e की power x minus one by log one plus two x, ये हो गया है ना। तो वन प्लस टू एक्स आ गया इसमें। आपको थोड़ा सा लिमिट के बारे में भी आइडिया होना चाहिए कि भाई कौन सी चीज़ कैसे आती है। तो इसमें ऊपर अलग लिमिट लगा देंगे, x tends to zero e की पावर एक्स माइनस वन, नीचे अलग लगा देते हैं limit x tends to zero log one plus two x by आपका ये अभी वन प्लस टू एक्स है। तो पहली चीज़ तो ये है कि यहाँ पर अगर हम x से डिवाइड करते हैं और x से मल्टीप्लाई करते हैं तो हमें क्या मिलेगा, अभी मैं आपको बताता हूँ। क्योंकि ये e की power x minus one limit जो होता है e की power x minus one by x, अगर x tends to zero है तो इसकी वैल्यू होती है वन। ये ध्यान रहेगा आपके आपको। पहली चीज़ तो ये हो गई। दूसरा क्या है कि limit x tends to zero log one plus कोई भी कांस्टेंट के बाय के, अगर ये आता है तो, तो भी ये भी आपका वन ही होता है। तो यहाँ वन प्लस टू एक्स है, टू एक्स को आप के मान लीजिए, यहाँ पर हमको टू एक्स करना पड़ेगा। अगर हमने नीचे टू एक्स किया है तो यहाँ भी आपको टू एक्स से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो इससे फायदा क्या हुआ, ये एक्स और एक्स हट गया, ये कांस्टेंट है टू, इसको बाहर ले आइए, ये हमने हटा दिया, एक्स एक्स से एक्स कैंसिल कर दिया, टू बाहर ले आए। तो अब ये लिमिट ई की power x minus one by x, ये क्या बताया मैंने आपको, ये वन होता है, इसकी जगह वन रख दीजिए। Log one plus two x by two x यानी कि वन प्लस के बाय के क्या होगा, ये आपका हमेशा ये वन होगा। तो ये हो गया आपका हाफ। तो आप देखिए आपको L H L R H L करने की जरूरत ही नहीं है। यहाँ पर जो limit x tends to zero है ये हाफ आ रही है, फंक्शन की वैल्यू सात आ रही है इसी पॉइंट पे, तो ये डिसकॉन्टिन्यूस हो गया। Discuss the continuity at x equals one, तो इसमें भी कुछ इसी तरीके से करेंगे। x बराबर वन पे आपको क्या मिलेगा, पहले ये एफ एक्स यानी कि एफ वन, ये आपको एन माइनस वन दिया हुआ है, है ना, ये एन माइनस है। अब इसमें एक लिमिट जो मैं लगाऊंगा वो देखिएगा, limit x tends to one है, ये ये है वन माइनस एक्स की power n by one minus x. तो ये सब आपको करने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये एक पूरा का पूरा इसका डेरिवेशन है। लेकिन आप अगर लिमिट आपने अच्छे से की है तो आप जानते हैं कि ये ए की पावर एन माइनस एक्स की power n by a minus x, अगर लिमिट इसकी निकालते हैं एक्स टेंड्स टू जो आपकी ये वैल्यू आ रही है, क्योंकि यहाँ पर वन है, तो आप एक्स टेंड्स टू ए अगर करेंगे तो आपकी जो वैल्यू आती है वो आपका होता है वन, ये वन आती है। तो मैं इसको वन की पावर एन माइनस एक्स की पावर एन मान के चलूँ और वन माइनस एक्स करूँगा, तो इसी तरीके से हो गया ये। बेसिकली ये होता, अगर आपने जो देखा होगा वो एक्स की पावर एन माइनस ए की power n by x minus a है, ये इस तरीके से होता है। लेकिन ये भी चलेगा क्योंकि माइनस बाहर लोगे तो आप ये ऐसे बन जाएगा, तो इसमें हमें ज़्यादा इशू नहीं है। Limit x tends to one कर दीजिए, तो ये क्या होगा वन। अब ये वन है, यहां पर इन्होंने दिया है एन माइनस वन। अब हमें क्या पता है एन क्या है जी, हमें तो ये तो एन कुछ भी नेचुरल नंबर हो सकता है, है ना। तो ये वन आ रहा है, ये एन माइनस वन आ रहा है, इसका मतलब ये है कि ये डिसकॉन्टिन्यूस है, हमें नहीं पता एन क्या है। ये दोनों मैच करने चाहिए बिल्कुल full proof, one by one. इस क्वेश्चन में आपको x बराबर वन पे पता करना है। तो x बराबर वन पे क्या है, अगर मैं fx लूं फंक्शन और इसको वन पे देखूं तो डायरेक्ट वैल्यू मिली है टू, ये तो टू हो गया। यहां पर आपका मॉड्यूलस है, ध्यान रखिएगा मॉड्यूलस x, पहले मैं आपको दिखा दूं, तरीके अलग अलग हैं, लेकिन मैं जो आपको बता रहा हूं उसमें मॉड्यूलस x का मतलब ये है, जब भी मॉड्यूलस x लगाते हैं इसका मतलब है ये होगा x यदि x पॉजिटिव है तो, ये होगा नेगेटिव x यदि x नेगेटिव है तो। ओके, तो अब अगर आप x not equal to one है, अगर आप देखें यहां से अगर मैं वन से शुरू करता हूं तो वन से कम, वन से ज्यादा, वन पे वन पे चेक करना है, यहां पर हमको इसकी Continuity या Continuity या डिसकॉन्टिन्यूटी यहां चेक करनी है। लेकिन जब हम वन से नीचे जाएंगे तो वन से जीरो तक पहुंचेंगे, यहां तो ये पॉजिटिव ही है और इसके नीचे जीरो के नीचे ये नेगेटिव है यहां पर। लेकिन हम क्या करेंगे, हम इसको मॉड्यूलस की तरह ही देखेंगे, मॉड्यूलस की तरह देखेंगे और हम फिर डिसाइड करेंगे हमें क्या करना है। ओके, देखिए सिंपल सा तरीका ये है कि मॉड्यूलस, ये जो modulus x square minus one by x minus one है, अगर आप लेफ्ट हैंड लिमिट पे जाएंगे तो आपको क्या मिलेगा, इसको माइनस कर दे, लेफ्ट हैंड लिमिट माइनस हो गया। अगर हम राइट हैंड लिमिट पे जाएंगे तो क्या होगा, x square minus one by x minus one. इससे क्या मिलेगा आपको, इसमें x minus one x plus one by x minus one, यहाँ ये नेगेटिव है ही, यहाँ x minus one x plus one by x minus one. तो ये हटा दीजिए, ये हटा दीजिए, यहाँ आपको मिला माइनस एक्स प्लस वन और यहाँ मिला आपको एक्स प्लस वन।
तो ये लेफ्ट हैंड लिमिट पे लगा देते हैं, ये एल एच एल पे, और ये आर एच एल पे लगा देते हैं। देखिए ध्यान रखिएगा ये बीच का अभी मैंने कंसिडर नहीं किया, उसके लिए थोड़ा सा आपको और आगे जाना होगा, लेकिन फिलहाल समझाने के लिए मैं आपको बता रहा हूँ कि यहाँ पर अगर हम, क्योंकि ये वन पे चेक करना है, तो लेफ्ट हैंड लिमिट में हम एक्स को क्या करेंगे, वन माइनस एच, यहाँ कर देंगे एक्स को वन प्लस एच, रख दीजिए जी यहाँ पे minus one minus h, x की जगह वन माइनस एच रख रहा हूँ, और ये प्लस वन, एक्स की जगह ये हो गया, ये ऐसे बना दीजिए, ये हो गया one plus h, one plus h plus one. तो ये क्या बन रहा है आपका, ये टू माइनस एच और आगे माइनस है, ये आपका टू प्लस एच, मतलब ये माइनस टू प्लस एच और टू प्लस एच। अब इसमें एच टेंड्स टू जीरो लगा देते हैं लिमिट में, यहाँ माइनस टू आ गया, यहाँ आपका टू आ गया। तो आप देख रहे हैं लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट ही बराबर नहीं आ रही है। और अगर ये आती भी है, अगर आप केवल लेफ्ट हैंड लिमिट ना लेके, क्योंकि राइट हैंड लिमिट में तो आपको पॉजिटिव वन के ऊपर है, वन के ऊपर है तो पॉजिटिव मिलेगा। ये क्या ये टू आपका मैच कर रहा है किससे, इस टू से ये मैच कर रहा है। लेकिन जैसे ही आप नीचे जाते हैं, लेफ्ट हैंड लिमिट की तरफ जाते हैं, तो ये नेगेटिव टू आ जाता है। इसका मतलब यही दोनों बराबर नहीं हो रहे, यही दोनों बराबर नहीं हो रहे, और ये इसके, ये माइनस टू, टू ये दोनों बराबर नहीं है, ये तो इसके बराबर है लेकिन ये इसके बराबर नहीं है। तो आप कह सकते हैं कि डिसकॉन्टिन्यूस है। Discuss the continuity of the following functions at the indicated points. अब यहां पर भी हम बिल्कुल यही काम करेंगे। एक एफ एक्स लेते हैं, एक्स क्या है जी, जीरो पे है, तो एफ जीरो हो गया, ये एफ जीरो क्या है, जीरो है। अब हम लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट दोनों लगाएंगे। जब x बराबर जीरो नहीं है, जीरो से यहां, जीरो से यहां, तो हम यहां पर x को रखेंगे जीरो माइनस एच, एक्स को रखेंगे जीरो प्लस एच। ये हमारा लेफ्ट हैंड लिमिट है, ये हमारा राइट हैंड लिमिट है। ओके, ये वाला क्या बनेगा, जब हम लेफ्ट की तरफ जाएंगे, मैंने आपको बताया कि मॉड x जो होता है ये होगा x यदि x ग्रेटर देन जीरो है, ये होगा माइनस एक्स यदि x लेस देन जीरो है। तो इस तरफ क्या बनेंगे, हम इसको जब हम लेफ्ट की तरफ जाएंगे तो इसको नेगेटिव करेंगे, तो ये टू मॉड एक्स को खोल रहा हूं मैं, ये नेगेटिव हो जाएगा, minus two x plus x square by x. जब राइट हैंड लिमिट की तरफ जाएंगे तो ये पॉजिटिव करेंगे, two x plus x square by x. यहां से एक्स कॉमन ले लीजिए, two plus x by x, यहां भी एक्स कॉमन ले लीजिए, two plus x by x, ये हटा दीजिए, ये हटा दीजिए, तो क्या बना माइनस टू माइनस एक्स, ये बना माइनस टू और प्लस, नहीं नहीं ये तो टू प्लस एक्स हो गया। अब x की जगह जीरो माइनस एच रख दीजिए, minus two minus zero minus h, यहाँ टू प्लस एक्स की जगह जीरो प्लस एच, तो टू प्लस एच आ गया यहाँ पे, यहाँ माइनस टू और minus minus plus plus h हो गया ये। ओके, अब एच टेंड्स टू जीरो लगा देते हैं, ये लिमिट हमको लगानी होती है। तो ये माइनस टू आया, ये आपका टू आया, ये टू, ये माइनस टू, ये टू और ये जीरो, तीनों ही मैच नहीं करे। पहले तो इनको मैच कराना होता है, यही फेल हो जाएगी, ये तो बाद की बात है ना, ये तो सेकंड स्टेप पे आता है। ये दोनों मैच नहीं कर रहे, इसका मतलब ये डिसकॉन्टिन्यूस है। ये ध्यान रखिएगा कि ये जो मॉड है x माइनस ए, इसको अगर आपको चेक करना है तो x बराबर x माइनस ए बराबर जीरो रख दीजिए, तो x को a पे देखना है आपको, है ना, a के इधर a के उधर, क्योंकि x not equal to a है तब आपको ये लगाएंगे, लेकिन इसमें मॉड्यूलस भी है, मॉड्यूलस इधर उधर कैसे करेंगे आप देखिए। पहले हम इसका एट एक्स को इक्वल से देख लेते हैं, तो एफ एक्स और x की जगह क्या रखना है a, और ये मिल रहा है आपको जीरो। तो हमको a पे फंक्शन की वैल्यू तो पता है जीरो। अब हम इसमें जो लगाएंगे लेफ्ट हैंड लिमिट और right hand limit. Left hand limit right hand limit लगाने का तरीका सीधा है कि हम यहाँ पर लेफ्ट हैंड लिमिट मतलब आप बाएं हाथ की तरफ चल रहे हैं, तो मॉडुलस जब खोलेंगे, जैसे अभी आपको समझाया, इसको आप माइनस एक्स माइनस ए लिख दीजिए, इसको sine one by x minus a लिख दीजिए, ये हो गया। और यहाँ क्या आएगा जी, ये एक्स माइनस ए, अब पॉजिटिव खुलेगा ये sine one by x minus a, ये हो गया। अब आइए आप ये माइनस एक्स, इसको मैं ऐसे लिख दूँ, माइनस है क्योंकि माइनस माइनस नहीं करते हैं, इसको हम ले आते हैं माइनस एक्स माइनस ए का मतलब ये होता है माइनस एक्स प्लस ए, तो इसको मैं ए माइनस एक्स लिख देता हूँ, ये x minus a sine one by x minus a तो है ही, ठीक। अब आपको इसका लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट करना है। Left hand limit right hand limit ले लेते हैं, क्या होता है लेफ्ट हैंड लिमिट क्या होगा जी, x बराबर आप a minus H लेंगे क्योंकि a पे चेक करना है, या x बराबर a plus H लेंगे, तो x की जगह a minus H रख रहा हूं मैं, a minus a minus x, a minus a minus h, तो a minus a plus h हो गया ये, तो a minus a plus h ये कैंसिल हो गया, यहाँ डायरेक्ट h लिख देते हैं h, और ये sine one by x minus a, यहाँ पर भी यही कर रहा हूँ x माइनस ए, तो x की जगह a प्लस एच रख रहे हैं, तो a plus h minus a और ये हो गया h, तो h sine one by x minus a. तो हमको इसकी इसको देखने की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि जैसे ही हम limit h tends to ज़ीरो लगाएंगे, ये ज़ीरो हो जाएगा तो ये पूरा ज़ीरो हो गया, ये ज़ीरो हो जाएगा, ये पूरा ज़ीरो हो गया। जब दोनों ज़ीरो ज़ीरो हो गए और यहाँ पर क्या है, फंक्शन की वैल्यू क्या हो गई, फंक्शन की वैल्यू ए पे ज़ीरो है, तो ये इससे मैच कर रहा है और इन टर्न ये इससे मैच कर रहा है, तो ये फंक्शन हो गया आपका कॉन्टिन्यूअस एट एक्स इक्वल्स ए। ओके, ये कुछ एक तरीके के सवाल अभी हमने किए जो एक जैसे दिख रहे थे। अब ये हम करते हैं अगली बार। तब तक के लिए शुक्रिया, मेहरबानी आप सभी की।